आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपने January 2024 सेशन में किसी भी Bachelor Degree, किसी भी Master's Degree या फिर किसी भी Diploma Program में एडमिशन लिया है तो आपका जो EXAM है वो December 2024 में होने वाले हैं, यानी कि December में होने वाले हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आपके पास जितने भी थ्योरी के सब्जेक्ट है इनका आप Assignment का Question Paper Website से कैसे और कहां से Download कर सकते हैं और आपके लिए वैलिड Assignment का Question Paper कौन सा है, इसकी आप कैसे पहचान करेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट आपको Assignment ऑनलाइन जमा करना होगा या फिर ऑफलाइन जमा करना होगा और Assignment आप कब से सबमिट करवा सकते हैं, लास्ट डेट वगैरह क्या है। तो इन सभी चीजों के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले आपको इस वाले पेज पर आना होगा, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आने के बाद आपका जो इनरोलमेंट नंबर है वो आप यहाँ पर डालेंगे, जो भी आपका प्रोग्राम कोड है वो आप यहाँ पर डालेंगे। एक ऐसा कैप्चा कोड आएगा जिसे आप सेम टू सेम यहाँ पर लिखेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका सभी डिटेल्स ओपन होकर के आ जाता है। और यहाँ पर ये आपको जितने भी थ्योरी के सब्जेक्ट दिखाए जाते हैं इन सभी का आपको Assignment बनाना होता है। और Assignment का Question Paper Download करने के लिए आपको इस वाले Website पर आना होगा, इसका भी लिंक मैंने नीचे दे रखा है। Bachelor Degree का Download करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, Master's Degree का Download करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। ऐसे यहाँ पर सारे ऑप्शन दिए गए हैं। Bachelor Degree का ज्यादातर Question Paper यहाँ पर देख लीजिए आप, ये जो लिखा है जुलाई 2023 और January 2024, ये जो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तकरीबन सारे Question Paper मिल जाएंगे। और कुछ ऐसे भी Question Paper है जो आपको यहाँ पर BAM वाले सेक्शन में देखने को मिल जाएंगे, कुछ यहाँ पर आपको BScM वाले सेक्शन में देखने को मिल जाएंगे, कुछ यहाँ पर आपको BSCG वाले ऑप्शन में देखने को मिल जाएंगे। तो Question Paper आपका यहाँ भी हो सकता है, कुछ सब्जेक्ट का यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है। आपको सभी में वन बाय वन चेक करना होगा। ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर जितने भी सब्जेक्ट दिए गए चार Question Paper आपको यहाँ पर मिल जाए और ऐसा भी हो सकता है कि चार Question Paper आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो जहां पर भी मिलता है बस आपका सब्जेक्ट कोड मैच होना चाहिए, Question Paper को आप Download कर सकते हैं और आप अपना Assignment बना सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको Assignment बनाने में कोई भी प्रॉब्लम आता है, जैसे कि Assignment का आंसर आपको नहीं मिलता है, तो ये जो WhatsApp Number दिया गया है इस WhatsApp Number पर हमारी टीम से आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और Assignment का जो आंसर है PDF फॉर्मेट में कम दामों में खरीद सकते हैं। ये जो WhatsApp Number है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। साथ ही में यहाँ पर आपका ये भी सवाल रहता है कि Website से जब आप Question Paper को Download करते हैं तो अलग अलग सेशन के Question Paper आपको देखने को मिलते हैं, तो उनको देख करके आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमारे लिए कौन सा वैलिड है। तो मैं आपको यहाँ पर अलग अलग तरह के Question Paper भी दिखा देता हूँ, अगर उन पर ये चीजें लिखा हुआ है तो वो December EXAM के लिए वैलिड है। जैसे कि कोई भी Question Paper आप Download करते हैं उस पर January 2024 लिखा हुआ है तो वो December EXAM के लिए वैलिड है। Question Paper पर जुलाई 2023 या फिर January 2024 लिखा हुआ है या सिर्फ January 2024 भी लिखा हुआ है तो ये DECEMBER EXAM के लिए वैलिड है। कुछ Question Paper ऐसे होंगे जिस पर 23-24 लिखा होगा, 2023 2024, तो वो DECEMBER EXAM के लिए वैलिड है। या फिर वैलिडिटी में इस तरीके से लिखा हुआ है कि वो 31 December 2024 तक वैलिड है तो वो DECEMBER EXAM के लिए वैलिड है। या फिर कुछ Question Paper ऐसे भी होंगे जिस पर 23-24 तो लिखा होगा तो आपको लगेगा कि ये वैलिड है, लेकिन ये वैलिड नहीं है, ये एक्सपायर हो चुका है। देख सकते हैं यहाँ पर बताया गया कि ये 30 जून तक ही वैलिड है, तो ये एक्सपायर हो चुका है, इसके जगह पर नया Question Paper आएगा। या फिर कोई भी Question Paper आप Download करते हैं उस पर आप देखेंगे तो जुलाई 2023 January 2024 लिखा हुआ है, तो उस पर आपको लास्ट डेट भी देखना है। January 2024 के आगे अगर 30 सितंबर 2024 लिखा हुआ है या फिर 31 अक्टूबर 2024 लिखा हुआ है तो ये सभी Question Paper DECEMBER EXAM के लिए वैलिड है, इसको आप बना सकते हैं। बस आपको ध्यान इतना रखना है कि जो Question Paper आप यहाँ से Download करते हैं, मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ, जैसे कि मैं आपको ये Master's Degree वाले में ही दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर भी दिया गया है, ये जो 2024-25 दिया गया है ये वाला आपको Download नहीं करना है। यहाँ से कोई भी Question Paper आप Download करेंगे, अगर उस पर इस तरीके से लिखा हुआ है कि जुलाई 2024, तो इसका मतलब ये है कि जिन्होंने भी जुलाई 2024 में एडमिशन लिया है या फिर री रजिस्ट्रेशन करवाया है ये उनके लिए है, या फिर जो भी January 2025 में एडमिशन लेंगे या फिर री रजिस्ट्रेशन करवाएंगे ये उनके लिए है। इसके अलावा Question Paper पर लास्ट डेट लिखा रहता है तो उसको भी देख करके आप पता लगा सकते हैं कि वो जो Question Paper है आपके लिए वैलिड है या फिर नहीं। तो जैसे कि यहाँ पर बताया गया है कि जिन्होंने भी January 2024 में एडमिशन लिया है तो उन्हें ये वाला जो Assignment है वो मार्च में जमा करना होगा, मार्च 2025 में, तो ये DECEMBER EXAM के लिए वैलिड नहीं है। या फिर जो भी January 2025 में एडमिशन लेंगे तो उन्हें ये Assignment सितंबर 2025 में सबमिट करना होगा, तो ये December 2024 EXAM के लिए भी वैलिड नहीं है। जो भी Question Paper वैलिड है वो मैंने यहाँ पर वन बाय वन आपको बता दिया है। और December 2024 EXAM के लिए Assignment जमा करने की लास्ट डेट है 30 सितंबर। सितंबर के फर्स्ट वीक से आप Assignment को सबमिट करवा सकते हैं, जो भी मोड आपको बताया जाता है, लेकिन ये जो लास्ट डेट है इसको एक्सटेंड किया जाएगा और आपको 31 अक्टूबर तक Assignment सबमिट करने का मौका दिया जाएगा। आपका Assignment ऑनलाइन जमा होगा या फिर ऑफलाइन, वो आप इस वाले पोस्ट पर आकर के चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सभी रीजनल सेंटर का इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। जितने भी रीजनल सेंटर वाले ऑफलाइन मोड में सबमिट लेने वाले हैं, ऑफलाइन में ये रहता है कि आपको स्टडी सेंटर पर जा करके Assignment को सबमिट करवाना होता है, तो उनका डिटेल मैंने यहाँ पर पहले ही अपडेट कर दिया है। और जो ऑनलाइन ऑप्शन देने वाले हैं तो उनके तरफ से जो लिंक है वो सितंबर में आ जाएगा। जिनके तरफ से सबमिशन का मोड नहीं बताया गया है वो सितंबर में बता दिया जाएगा। तो ये जो पोस्ट है इसको आप टाइम टू टाइम चेक करते रहिए। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।